प्रश्न ग्यारह, रैखिक समीकरण d बराबर आर टी। तो रैखिक समीकरण दिया हुआ है d बराबर आर टी, दूरी d, d क्या है, दूरी है, r गति और समय t के बीच संबंध है। यदि एक समान गति दो किलोमीटर प्रति सेकंड हो तो इस समीकरण का आलेख खींचें। बताएं कि पहला दो सेकंड में चलित दूरी कितनी है, दूसरा आठ किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा। तो प्रश्न ग्यारह, समीकरण क्या दिया हुआ है, d बराबर आर टी, d बराबर आर टी दिया हुआ है, ठीक है। तो समीकरण दिया हुआ है d बराबर आर टी, d क्या है, दूरी, r है गति और t है समय। तो गति दिया हुआ है प्रश्न में, देखिए एक समान गति दो किलोमीटर प्रति सेकंड, तो इसको हम लिख सकते हैं d बराबर r के जगह दो लिख सकते हैं क्योंकि दो किलोमीटर प्रति सेकंड गति दिया हुआ है, r गति को दर्शा रहा है यहाँ पे, तो r के जगह दो लिख सकते हैं, ठीक है। तो d बराबर तो टू टी यानी दो गुना टी, इसको लिख लेंगे, r के जगह पे दो लिख लेंगे क्योंकि गति दिया हुआ है, r मतलब गति। अब यहाँ पे इस तरह से आलेख खींचने के लिए इस तरह से बना लेंगे, यहाँ पे t लिखेंगे यानी समय और यहाँ पे d यानी दूरी, ठीक है। तो समय को अगर हम शून्य रखें यहाँ पे, देखिए इसमें इसमें अब जो मान रखेंगे समय का, यानी t बराबर अगर कुछ भी रखेंगे अपने मन से तो d निकल जाएगा। तो अगर t बराबर शून्य रखें, शून्य, ठीक है, समय को शून्य रखें तो d बराबर यानी दूरी भी शून्य होगा। देखिए दो गुना शून्य, t बराबर शून्य रख रहे हैं तो दो गुना शून्य शून्य, तो d बराबर कितना हो जाएगा शून्य, यानी समय अगर शून्य है तो दूरी भी शून्य होगा। अगर समय को तीन रखें, यहाँ पे कोई भी मान आप रख सकते हैं, इसमें कोई ज़रूरी नहीं कि शून्य ही रखें या तीन ही रखें, तो तीन दो छः पाँच कुछ भी रख सकते हैं। तो अगर t बराबर कितना रखें, तीन रखें, ठीक है, तो सेकंड में ही रखेंगे। देखिए दूरी यानी गति कितना दिया हुआ है, दो किलोमीटर प्रति सेकंड। प्रश्न में देखिए गति है दो किलोमीटर प्रति सेकंड, तो समय सेकंड में ही होगा, तो यहाँ पे तीन सेकंड रखेंगे, टाइम बराबर यानी तीन, तो दूरी कितना हो जाएगा तीन दूना छः यानी छः किलोमीटर, तो यहाँ पे छः हो जाएगा। अब देखिए ये दोनों मान से हम आलेख आसानी से खींच सकते हैं, ठीक है। बस दो मान जरूरी है आलेख खींचने के लिए, दो से ज़्यादा मान भी आप निकाल सकते हैं। तो अब आलेख खींचेंगे, इसके लिए ग्राफ कॉपी में पहले एक्स अक्ष और वाई अक्ष बना लेंगे इस तरह से। तो ये हो गया एक्स अक्ष, यहाँ पे लिखेंगे एक्स डैश और यहाँ पे ओ, मूल बिंदु के पास ओ लिखेंगे। ये हो गया वाई अक्ष और यहाँ पे लिखेंगे वाई डैश, वाई डैश, ठीक है। तो इस तरह से एक्स अक्ष और वाई अक्ष पहले बना लेंगे। अब यहाँ पे लिखेंगे समय, इस एक्स अक्ष पे समय को दर्शाएंगे तो लिखेंगे टी, यानी समय टी से है तो टी लिख करके फिर यहाँ पे लिखेंगे समय सेकंड में, समय सेकंड में, ठीक है। समय किस चीज में है, यहाँ पे सेकंड में है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे यानी एक सेकेंड, सब दूरी बराबर पे होगा, दो तीन, एक इकाई बराबर एक सेंटीमीटर लेंगे। तो यहाँ पे दूरी नहीं है, समय है, तो सब एक एक इकाई पे लेंगे, ठीक है। देखिए सब बराबर दूरी पे, शून्य के बाद एक जितना दूर है उतना ही दूर, एक से दो रहेगा, ठीक है। तो एक सेकेंड, दो सेकेंड, तीन सेकेंड, चार सेकेंड, पाँच, छः, जितना जरूरत है उतना ही लेंगे। अब देखिए इस तरफ, इस तरफ होगा दूरी, तो यहाँ पे लिखेंगे डी, डी दूरी को दर्शा रहा है तो यहाँ पे दूरी लिख देंगे, दूरी किलोमीटर में, दूरी किस चीज में है, किलोमीटर में, और इस तरफ तीर का निशान दे देंगे, यानी बाई अक्ष जो है दूरी को दर्शा रहा है, ठीक है। तो दूरी भी सब बराबर दूरी पे होगा, यानी शून्य से यहाँ तक एक किलोमीटर, ठीक है, एक एक इकाई पे, फिर यहाँ से यहाँ तक दो किलोमीटर, यहाँ से यहाँ तक तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ठीक है, इस तरह से लिख लेंगे। इधर सेकंड है यानी समय है, नौ। अब कितना मान लिए थे, टाइम शून्य, तो यानी समय को शून्य लिए थे तो दूरी भी शून्य हो गया था, तो दोनों शून्य है, यानी यहाँ पे मूल बिंदु पे मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे शून्य कॉमा शून्य, तो यहाँ पे लिख देंगे शून्य कॉमा शून्य। ठीक है, मूल बिंदु पे यहाँ पे देखिए शून्य कॉमा शून्य यहाँ पे हुआ, तो एक्स अक्ष पे भी शून्य और वाई अक्ष पे भी शून्य, यहाँ पे आएगा मूल बिंदु पे। ठीक है, मूल बिंदु का निर्देशांक ही होता है शून्य कॉमा शून्य, तो एक तो यहाँ पे आ गया। ठीक है, अब एक, एक और है, समय तीन लिए थे यानी तीन सेकंड, तो तीन यहाँ पे है समय, देखिए समय वाला एक्स अक्ष पे, और दूरी, दूरी कितना आया था छः, तो छः के पास चलेंगे, देखिए छः यहाँ पे है, तो तीन इधर से और छः इधर से यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, देखिए तीन इधर से और छः इधर से कहाँ पे मिल रहा है, यहाँ पे, तो यहाँ पे लिख देंगे तीन कॉमा छः, तीन कॉमा छः, यानी तीन सेकेंड में कितना दूरी तय कर रहा है, छः किलोमीटर की दूरी। देखिए तीन सेकेंड में छः किलोमीटर की दूरी तय हो रहा है। ठीक है, क्योंकि प्रश्न में गति तो दिया था, गति एक समान गति है यानी दो किलोमीटर प्रति सेकंड, तो उसी के अनुसार समय तीन, तीन सेकंड लेंगे और गति पहले से दिया हुआ है दो किलोमीटर प्रति सेकंड, तो दूरी कितना हो जाएगा छः। देखिए तीन दूना छः, यहाँ पे समय को तीन लेंगे तो, तो अब इसको मिला देते हैं, अब इसको बिल्कुल सीधा मिलाएंगे इस तरह से। तो ये आलेख इस तरह से खींच लेना है पहले। ठीक है, आलेख इस तरह से खींच लेना है। अब इस आलेख के माध्यम से बताना है कि देखिए प्रश्न में देखिए पहला में दिया हुआ है कि दो सेकंड में चली दूरी कितनी है, तो देखिए दो सेकंड, दो सेकंड कहाँ पे है, तो एक अक्ष पे देखेंगे तो दो सेकंड, तो दो सेकंड यहाँ पे है, तो दो सेकंड देखिए, और इधर से देखिए कहाँ पे मिल रहा है, यहाँ पे, दो सेकेंड शुरू से यहाँ से जाएंगे और इस रेखा को जो आलेख खींचे हैं उसमें देखेंगे तो यहाँ पे आ रहा है और इधर से चार, यानी यहाँ पे यहाँ पे क्या हो गया, दो कॉमा चार लिख देंगे, दो कॉमा चार। तो कह रहा है कि दो सेकंड में चली दूरी कितनी है, तो दो सेकंड में चार किलोमीटर, क्योंकि समय वाला पहले लिखेंगे दो, क्योंकि एक अक्ष पे है, और देखिए चार किलोमीटर दूरी, तो दो सेकंड में चार किलोमीटर, एक का उत्तर तो आ चुका है, दो सेकंड में चार किलोमीटर। प्रश्न में पूछ रहा है कि दो सेकंड में चली दूरी कितनी है, तो दो सेकंड में चली दूरी है चार। देखिए अब अब हम आलेख से ही कोई भी प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। तो दो सेकंड के सामने जहाँ पे ये रेखा आलेख खिंचाया है और दूरी जितना हो रहा है वही इसका उत्तर होगा, तो दो सेकंड में चार किलोमीटर एक उत्तर आ गया है। अब दूसरा में कह रहा है कि आठ किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा, तो आठ किलोमीटर, देखिए अब किलोमीटर में देखेंगे, आठ किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा, तो आठ किलोमीटर यहाँ पे है, बाई अक्ष में देखेंगे तो आठ किलोमीटर यहाँ पे, आठ किलोमीटर के सामने चलेंगे तो देखिए यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पे आ रहा है इस रेखा पे, तो यहीं पे इसका उत्तर मिल जाएगा। अब देखिए इधर से अब देखेंगे एक अक्ष इसके सामने क्या है, तो आठ किलोमीटर में कितना समय लगेगा, तो अब समय को देखेंगे एक अक्ष में, तो देखिए आठ किलोमीटर के सामने क्या आ रहा है, चार, यानी चार सेकंड लगेगा। समय कितना आ रहा है, चार। आठ किलोमीटर के सामने एक अक्ष पे देखिए कितना है, चार है, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पे लिखेंगे चार कॉमा आठ, चार कॉमा आठ, ये बिंदु, यानी यहाँ पे निर्देशांक क्या है, चार कॉमा आठ। तो चार को पहले लिखेंगे क्योंकि एक अक्ष पे एक अक्ष वाला निर्देशांक को पहले लिखते हैं, ठीक है। तो चार कॉमा आठ, तो इससे देखिए प्रश्न का उत्तर मिल गया, आठ किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा, चार सेकंड, ठीक है। तो दोनों प्रश्न का उत्तर आलेख के माध्यम से दे देंगे। अब जो भी उत्तर आया है उसको मिला देते हैं इस तरह से डॉटेड लाइन से, इस तरह से देखिए एक रेखा खींच देंगे ताकि पता चले कि यहाँ पे इसका हल मिला है जो भी प्रश्न है। देखिए इस तरह से इसको मिला देंगे, ठीक है, और इसको भी उसी तरह से मिलाएंगे। इसको भी इसी तरह से मिला देंगे। तो यहाँ पे प्रश्न का उत्तर है दोनों में, ठीक है। आठ किलोमीटर जाने में चार सेकंड लगेगा और दो सेकंड में चार किलोमीटर की दूरी तय होगा। तो दोनों प्रश्न का उत्तर इस आलेख के माध्यम से मिल चुका है। अब इसको लिख देते हैं कॉपी में।
तो इसका उत्तर लिख देते हैं, पहला का उत्तर हो जाएगा तो दो सेकंड में चली दूरी कितनी होगी, तो चार किलोमीटर, यहाँ पे लिख देंगे पहला का उत्तर चार किलोमीटर और दूसरा का उत्तर लिख देंगे आठ किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा, तो आठ किलोमीटर जाने में चार सेकंड लगेगा। ठीक है, तो इस तरह से प्रश्न का जो भी प्रश्न है उसका उत्तर आलेख के माध्यम से निकाल देंगे। तो अगर समय बराबर दो रखते तो चार किलोमीटर आ जाता। ठीक है, यहाँ पे अगर दो रखते समय बराबर दो सेकेंड तो देखिए दूरी आठ, ये दो दूनी चार, चार किलोमीटर आ जाता। लेकिन कोशिश यही करना है कि दूसरा अंक ले, जो उत्तर आ रहा है उसको नहीं ले, ठीक है, जिससे कि उत्तर यहीं पे मिल जाए। कोशिश यही करना है कि आलेख के द्वारा उत्तर को ज्ञात करें तो ज़्यादा मज़ा आएगा, ठीक है, उत्तर निकालने में। तो इसीलिए देखिए यहाँ पे शून्य लिए थे और एक तीन लिए थे, ताकि यहाँ पे हमारा उत्तर नहीं मिले, क्योंकि आलेख में खोजना है इसको।